हेलो वेलकम तो इंग्लिश प्लानेट दिस इस कुनाल और टोड़ेस्ट टॉपिक इस इंट्रोडेक्शन हाव टॉड्यूश यूरसेल्फ आप कहीं भी जाते हैं किसी से मिलते हैं इविल इंट्रीव के लिए जाते हैं तो सबसे पहले आपको अपने बारे में बताना होता है और वो बताना काफी important होता है अगर interview में तो especially आपका first round जो होता है वो काफी अच्छा होना चाहिए अगर आपका introduction काफी अच्छा होता है तो HR impressed हो जाता है और उसी से में 90% chances होते हैं आपकी jobs के because कहा जाता है first impression is the last impression लेकिन अगर हमें problem है हमें English उतनी अच्छी नहीं आती है और अगर नहीं भी आती है और normally हमें कहीं भी बताना introduction तो हम बता सकते हैं इसके लिए जो मैं tips बता रहा हूं इसको follow कीजिए और इसमें सारी बाते कवर हो जाती है जो एक interviewer को required होता है अगर आपके बस work experience है तो अपने work के बारे में बताते हैं कि क्या experience आपको है इसके अलावा आप अपनी hobbies बता सकते हैं तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या पार्ट इसमें cover होनी चाहिए ताकि वो जो आपका introduction हो काफी impressive हो तो आज मैं आपको बताता हूं how to introduce yourself उससे पहले मैं बता दूँ लास्ट एपिसोड में भी मैंने आपको बताया था मेरा address है रुन्य सैथपूर नियर कट्रामोर डिस्टिक सितामरी और मेरा नाम है कुनाल मेरा इंस्टिचूट का नाम है वो है English Planet आप इसे subscribe कीजिए ताकि आपको जो भी हमारे नई वीडियो आते है वो आपको time to time मिलते रहें और आप इसको देखते रहें ठीक है तो नव लेट स्टार्ट इंट्रक्शन अगर मुझे किसी को भी इंट्रड्यूस करना है तो क्या करते हैं सबसे पहले अपना नाम बताना होता है नाम बताने के अलगलग तरीके हैं कोई बोलता है my name is कोई ब बहुत लोगो की आदत है यो बोलते है myself जैसे मैं कुणाल हूँ तो मैं बोलता हूँ myself is कुणाल यह totally incorrect है तो आप क्या बोल सकते हैं आप बोल सकते हैं like my name is अगर आपका नाम कुणाल है राज है कुछ एक्जामपर लेते हैं जैसे my name is राज तो मैं लिकूँँगा my name is राज I am राज और दिस राज my name is traditional है जो हम पहले से बताते हैं कुछ से से पूछते हैं तो वहीं बताता है my name is कुणाल उसके अलावा I am यह भी काफी अच्छा है I am कुणाल अब बोल सकते हैं या I am राज बोल सकते हैं फिर जो आजकल trendy है जो spoken English में आता है ऐसे भी आप दे यूज करते हैं और आप देखते होंगे सही से तो आपको आप सुनते होंगे वह बोलते क्या है इस इस आल्वेज यूज किया जाते हैं इस तो trendy English कहता है इस यूज करना तो आपके उपर डिपेंड करता है बट मैं रेकमेंड करूंगा बेटर है आप डिस इस इस करें एक स ने को यह बताएना है कि आप कहां से बहुं करते हैं बहुं करते हैं बहुं का मतलब नेटीट प्लेस आप कहां किया है सबगे में अगर भूबना चाहें तो आपकिया बहुँ चाहए हैं चाहिो चैश su好好 बात क्या बताते हैं next आप qualification बताते हैं कि आपने क्या पढ़ाई की है या क्या पढ़ाई कर रहे हैं सपोज मैं graduation में हूँ या icon में हूँ तो मैं क्या बोलूगा I am pursuing I am pursuing pursuing का मतलब होता है जो पढ़ाई अभी आप कर रहे हो complete नहीं हुआ है अभी just currently आप उसी class में है सपोज आप class 10 में तो आप यह भी बोल सकते हैं I am in class 10 यह भी अच्छा है यह भी आप बोल सकते हैं इसके लावा यह भी बोल सकते हैं I am pursuing 10th class या आप देटर है I am pursuing सपोज मैंने बोला I am pursuing become तो आपने बोला I am pursuing become तो बीकम का मतलब होता है Commerce बैसलेंग निए तो आपके उपर टीपेंड करता है आप जिस क्लास में भी है आप उस क्लास का नाम लिख सकते हैं तो सपोज मैं बीकम में हो तो मैं लिखूंगा I am pursuing become इसके बाद next qualification जब हो जाता है तहमाप अपने family के बारे में बताते हैं आपका family background है क्या Family background में आप अपने father के बारे में बताते हैं रह माम क्या करती है तो कैसे हम इसको बोल सकते हैं मैं आपको रहां My Father's Name Is My Father's Name Is बहुत लोग बोलते हैं My Father's Name Is My Father's Name Is My Father's Name Is Suppose किसे के फादर का नाम है Mohan तो लिख दिया My Father's Name Is मोहन और साथ में हमें ये भी बताने को करते क्या है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं एंड ही इज ही इस अगो इंजीनियर है किसान है जो भी है तो आप लिख सकते हैं सबोज वह एक इंजीनियर है तो लखेंगे ही जैन है एंजीनियर है पिर मॉम के बारे में बताते हैं मॉम के बारे में मुस्टली मॉम का नाम नहीं बताया जाता है बिकर समा जो इंडिन कल्चर है इसमें मा की नाम से कुई नहीं पाचानता क्या अपका अब्रस क्या होगा तो बिटर है पापा का नाम बता यह निक्स कि नौट सभी बट मुस्तली जो होती है वह हाउस वाइफ होती है तो हम लिख सकते हैं my mom is a my mom is a homemaker homemaker भी बोल सकते हैं या फिर housewife लिख सकते हैं कि तो तो माई मॉमीच अब अफिर आप अगर बताना चाहें कि आप कितने भाइब आदने तब पुल सकते हैं विभाइवन कुए एक साथ विभर्जों सिस्टय नर्मली बोला जाता है बट एक साथ अगर हम बोलते हैं तो क्या बोल सकते हैं siblings निवाइवड से खाता है siblings जिसका मतलब ही होता है भाईवन को एक साथ में बोलने के लिए हम siblings का यूज करते हैं एक ही माता पिता से जो संतान होते हैं कि मां से जो संतान होते हैं सबको एक साथ हम siblings बोलते हैं तो Suppose अगर मैं दो भाइवान हूं तो मैं क्या लिखूंगा we are two siblings siblings इसके बाद अगर आप यह बताना चाहते हैं कि मैं सबसे बरा हूं या सबसे छोटा हूं या बीच में हूं जो भी आपका नंबर आता है उसमें आप बता सकते हैं otherwise आप नॉमली बताएं we are two siblings, three siblings, जितने भी हैं इतने siblings बताकर next आप आजाते हैं अपने होबी के बारे में तो अगर आपकी होबी हैं तो लिख सकते हैं जासे about my hobby about my hobby मैंने लिखा about my hobby about my hobby लिखा इतमें मुझे के बल एक hobby बताना है लेकिन लोग के एक से अधिक भी hobby होते हैं तो अगर मेरा एक से अधिक hobby है तो उसके समें hobbies लिखेंगे था about my hobbies no, अगर single hobby है तो क्या लिखेंगे about my hobby जो भी आपका hobby है आप लोग सिखते हैं suppose cricket खेलना मेरी hobby है तो मैं क्या लिखांगा what my hobby playing playing cricket लेकिन अगर मेरे पास दो hobby है तो मैं यह लिख सकता हूँ about my hobbies playing cricket and listening to music अगर मेरा म्यूजिक भी है तो तो अपने according जो भी hobby आता है आपके डिस्क्राइब कर सकते हैं तो एक ब्रीफ introduction है आपके बारे में या आप किसी के बारे में बताना चाहते है अपने बारे में बताना चाहते तो यह सब बाते कवर होनी चाहिए अगर interview में भी जा रहे हैं तो इतना कवर करते हैं इसके अलावा अगर है तो आप experience के बारे में बता सकते हैं जो experience qualification के जस्ट बात बता सकते हैं सपोज आपके पास दो साल के experience ना बोल सकते हैं आप two years working experience with this company और जो भी आपका प्रोफाइल है आपने बारे में बताओ अगर आपने इंग्लिश में बताया अपने बारे में और आपने बताया आप क्या करते हैं क्या नाम है कहां से बलॉंग करते हैं आपने बताया तो इंप्रेस्ट हो जाते हैं को यह भी इन अफ्रेस्व से नेज़िक्सती है नुक्त करते हैं कर इसfilm आपने इंत्रौण बताया है और जो बताया है और जो ऑल्रेडि आपको पता है कैसे बताना है तो बेटर है आपको जो इंट्रौण बताते हैं वह काफी अच्छा